तो दोस्तों, अगर आप LT TET की तैयारी कर रहे हैं और LT TET के महत्वपूर्ण नोट्स को खरीदना चाहते हैं तो आप दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप माध्यम से संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ये नोट्स उपलब्ध करवा दिए जाएंगे।
तो जो यहाँ पर पहला प्रश्न पूछा गया है, होनहार वीरवान के होत चिकने पात कहावत का क्या अर्थ है? तो यहाँ पर इसका अर्थ होगा बचपन से बड़प्पन का संकेत देना, इसके लिए कहा जाता है होरहान होनहार वीरवान के होत चिकने पात। आगे है, बिनु पग चले सुने बिनु काना, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर जो अलंकार रहेगा तो ये हो जाएगा विभावना अलंकार। पंक्ति है बिनु पग चले सुने बिनु काना। आगे है, चट्टिका का तद्भव क्या होगा? तो जो चट्टिका शब्द है इसका तद्भव हो जाएगा चिड़िया। अगला क्वेश्चन है चौवन, न्यून का संधि विच्छेद क्या होगा? तो यहाँ पर विकल्प चार सही हो, हो जाएगा, नी जमा उन, न्यून। अगला क्वेश्चन है पचपन, छितवन की छां के रचनाकार कौन होंगे? तो जो निबंध है छितवन की छां, इसके रचनाकार हो जाएंगे विद्या निवास मिश्र। यहाँ पर विकल्प दो बहुत सही हो जाएगा। अगला है छप्पन, इसमें पूछा गया है सिद्धों की कितनी संख्या मानी जाती है? तो जो सिद्ध थे इनकी संख्या मानी जाती है चौरासी। इसी प्रकार जो नाथ थे उनके बारे में भी आपको बताना है कि नाथों की संख्या कितनी मानी जाती है। अगला सतावन प्रश्न है सतावन, यद्यपि सुजाति सुलक्षणी सुवर्ण सरल सुवृत भूषण बिनु ना विराजी कविता बनीता मित। ये जो पंक्ति है किस रचनाकार की है? तो ये पंक्ति हो जाएगी केशवदास की। जो केशवदास है ये ऐसे कवि हैं जो रीतिकाल और भक्तिकाल के बीच की कड़ी माना जाता है। कई कवि कई आलोचक इन्हें मतलब रीतिकाल में नहीं गिनते, जैसे उदाहरण के लिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल, इन्होंने इन्हें रीतिकाल के अंतर्गत नहीं रखा है। बाकी ये रीतिकाल के प्रमुख कवियों में से एक है। जो इनकी पंक्ति है ये अलंकार के बारे में बताया गया है इसमें, ये केशवदास की पंक्ति है, इसे भी याद रखिएगा, ये भी महत्वपूर्ण है। कई बार प्रश्न रिपीट होते रहते हैं, इसलिए आपको प्रत्येक प्रश्न ध्यानपूर्वक देखना है। हाँ दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। अगला क्वेश्चन है अट्ठावन, नील देवी के रचनाकार कौन है? तो जो नील देवी नाटक है इसके रचनाकार हो जाएंगे भारतेंदु हरिश्चंद्र। ये जो नाटक है हिंदी साहित्य के आरंभिक काल में लिखे गए हैं ये नाटक, इसलिए ये भी महत्वपूर्ण हो जाते हैं नाटकों में। अगला क्वेश्चन है, मैं उनका आदर्श कहीं जो व्यथा ना खोल सकेंगे, पूछेगा जग किंतु पिता का नाम बोल ना बोल सकेंगे। जो ये पंक्ति है बतानी है किसकी पंक्ति है, तो ये पंक्ति हो जाएगी रामधारी सिंह दिनकर की, और ये पंक्ति ली गई है रश्मि रथी से। तो कई बार ये प्रश्न भी बनता है कि जो रश्मि रथी है इसके नायक कौन है, तो इसके नायक हो जाएंगे महारथी कर्ण। कर्ण इस काव्य संग्रह के नायक माने जाते हैं।
अगला क्वेश्चन है साठ, इसमें पूछा गया है प्रति परिकथा के रचनाकार कौन है? तो जो रचना है प्रति परिकथा, इसके रचनाकार हो जाएंगे फणीश्वर नाथ रेणु। जो फणीश्वर नाथ रेणु है ये आंचलिक उपन्यासकार के तौर पर प्रसिद्ध हैं। इनका जो प्रसिद्ध उपन्यास है मैला आंचल, ये आंचलिक उपन्यासों में प्रथम उपन्यास माना जाता है और रेणु जी प्रथम आंचलिक उपन्यासकार माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है जहांगीर जस चंद्रिका किस कवि की रचना है? तो ये रचना हो जाएगी केशवदास की, विकल्प चार सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हंस जवाहिर किस कवि की रचना है? तो जो रचना है हंस जवाहिर ये हो जाएगी आपके कासिम शाह की रचना। और जो कासिम शाह है इनका समय है सूफी काव्यधारा से, अर्थात भक्ति काव्यधारा से इनका संबंध रहा है। अगला क्वेश्चन है चित्रावली किस कवि की रचना है? तो चित्रावली भी हो जाएगी उस्मान की रचना और यह भी सूफी काव्यधारा के अंतर्गत आने वाले प्रसिद्ध कवि हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर चौसठ, इसमें पूछा गया है चिंतामणि त्रिपाठी ने चिंतामणि त्रिपाठी से कौन सी विद्वान रीति ग्रंथों की परंपरा की शुरुआत मानते हैं? तो जो चिंतामणि त्रिपाठी थे इनसे मानते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल रीति काव्य परंपरा का प्रारंभ। अगला क्वेश्चन है, यहाँ से एक क्वेश्चन छोड़ देता हूँ आपको, आपको बताना है कि जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल थे उनके जो हिंदी साहित्य का इतिहास है इसका प्रथम प्रकाशन हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में। उसके पश्चात इसमें संशोधन किया गया था इनके हिंदी साहित्य के इतिहास में, तो वो आपने बताना है कि कब किया गया था, उसकी तिथि आपको बतानी है। अगला क्वेश्चन है पैंसठ, लिखकर लोहित लेख डूब गया दिनमणि आहा, व्योम सिंधु सखी देखे तारके बुदबुद रहा। तो यहाँ पर जो ये पंक्ति है इसमें प्रयुक्त छंद के बारे में बताना है कि कौन सा छंद है यहाँ पर। तो यहाँ पर छंद होगा सोरठा, विकल्प ए यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सुमेलित करने वाला, एक तरफ लेखक है और दूसरी तरफ रचनाकार, तो बताना है आपको कि ये लेखक की रचना कौन कौन सी हो जाएगी। तो यहाँ पर जो अमृत राय है इनकी रचना हो जाएगी कलम का सिपाही, एक का घ। उसके पश्चात है विष्णु प्रभाकर, इनकी रचना हो जाएगी अबारा मसीहा, दो का क। इसके पश्चात है मदन गोपाल, इनकी रचना हो जाएगी कलम का मजदूर, तीन का ग। इसके पश्चात है शिवरानी देवी, ये हो जाएगी इनकी रचना हो जाएगी प्रेमचंद घर में, तो इसका हो जाएगा चार का ख। इस प्रकार जो यहाँ पर कूट दो है ये सही हो जाएगा। यहाँ पर थोड़े से तथ्य आपको फिर से बता देता हूँ। जो अमृत राय थे ये प्रेमचंद जी के सुपुत्र थे और जो शिवरानी देवी थी ये इनकी धर्मपत्नी थी, इसे भी याद रखिएगा। जो रचनाकार और रचना इनको फिर से बता देता हूँ। अमृत राय की रचना हो जाएगी कलम का सिपाही, विष्णु प्रभाकर की हो जाएगी अबारा मसीहा। ये बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछा जाता है कि जो अबारा मसीहा है ये किसकी रचना है, ये विष्णु प्रभाकर की रचना है। इसके पश्चात है मदन गोपाल, इनकी रचना हो जाएगी कलम का मजदूर। अंत में है शिवान शिवरानी देवी, इनकी रचना हो जाएगी प्रेमचंद घर में।
आगे भी सुमेलित करने वाला प्रश्न है, तो चलिए सुमेलित करते हैं। इंदुमती, ये कहानी हो जाएगी आपकी किशोरीलाल गोस्वामी की। ए का ख, पलैक की चुड़ैल, ये कहानी हो जाएगी आपकी भगवान दास की। दो का घ, इसके पश्चात है ग्यारह वर्ष का समय, ये कहानी हो जाएगी रामचंद्र शुक्ल की। इसे याद रखिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है। ग्यारह वर्ष का समय रामचंद्र जी की कहानी हो जाएगी। अगला है तुलाई वाली, तो ये कहानी हो जाएगी बंग महिला की। इस प्रकार जो यहाँ पर विकल्प ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अड़सठ, जिस भाषा का साहित्य वे पढ़ते हैं और जिस भाषा का व्यवहार करते हैं वह नकली भाषा है, लोक भाषा नहीं। तो जो ये उक्ति है बतानी है किसकी उक्ति है, ये हो जाएगी आचार्य रामचंद्र शुक्ल की उक्ति या कथन। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, निम्नलिखित पद्यांशों को पढ़कर उनहत्तर से लेकर सत्तर तक के उत्तर हमें देने हैं, सिक्सटी नाइन से सेवेंटी तक। तो जो यहाँ पर पद्यांश है, छोड़ द्रुमों की मृदु छाया, तोड़ प्रकृति से भी माया, बाले तेरे बाल जाल में कैसे उलझा दूं लोचन, छोड़ अभी इस जगह को। जो ये पद्यांश है यहाँ पर बताना है कि इसके जो प्रश्न बन रहे हैं उपयुक्त काव्य पंक्तियों के मूल में है। तो यहाँ पर जो मूल होगा इस पद्यांश का, तो यहाँ पर प्रकृति प्रेम के बारे में बताया गया है। सिक्सटी नाइन का सही विकल्प दो हो जाएगा। अगला है सेवेंटी, उपयुक्त पंक्ति किसकी है? तो जो पंक्तियां हैं बतानी है किसकी है, तो ये पंक्तियां हो जाएंगी सुमित्रा नंदन पंत की। जो पंत जी थे ये छायावाद के प्रमुख स्तंभों में से एक माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी वन, राम और लक्ष्मण दशरथ के पुत्र थे, इस वाक्य में और है, इसका बताना है कि और क्या है इस वाक्य में, तो ये हो जाएगा समुच्चय बोधक। चार विकल्प सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी टू, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से तत्सम तद्भव का युग्म नहीं है। तो यहाँ पर हो जाएगा विकल्प ए, चक्षु आंख, निद्रा नींद, घृत घी। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी थ्री, वृद्धि संधि का उदाहरण बताइए। तो ये हो जाएगा विकल्प दो, एक एक। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी फोर, इसमें पूछा गया है अवधि का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है? तो ये हो जाएगा अर्धमागधी से। यहाँ पर सही विकल्प दो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी फाइव, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से सही का विकल्प चुने। तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा विकल्प चार, जो उदंत मार्तंड पत्र था ये कलकत्ता से प्रकाशित होता था और 1826 में प्रकाशित हुआ था प्रथमतः। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी सिक्स, विद्यापति की रचनाएं कौन-कौन सी हैं? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा वो हो जाएगा विकल्प तीन, कीर्तिलता, कीर्ति पताका और भू परिक्रमा, ये तीनों ही रचनाएं विद्यापति की हैं।
अगला क्वेश्चन है सेवेंटी सेवन, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रीतिकाल का समय माना है, तो ये माना है सतारह सौ से लेकर उन्नीस सौ संवत तक। इसके पश्चात कई बार ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि जो रामचंद्र शुक्ल थे इन्होंने आधुनिक काल का समय क्या माना है, तो ये माना है उन्नीस सौ से लेकर अब तक। और सभी को जितने भी इनके चार कालक्रम है किस प्रकार से रखे उनके बारे में भी बता देता हूँ। जो आदिकाल था इसका माना है दस पचहत्तर से लेकर दस पचास से लेकर तेरह पचहत्तर तक, और भक्ति काल का माना है तेरह पचहत्तर से लेकर सतारह सौ तक, और जो रीतिकाल का माना है सतारह सौ से लेकर उन्नीस सौ तक, और जो आधुनिक काल का उन्नीस सौ से लेकर अब तक। इसे भी आपको याद रखना है, ये संबत में होगा। अगला क्वेश्चन है अठहत्तर, भाषा के मानकीकरण का संबंध भाषा के किस रूप से है? तो ये होगा लिखित से, विकल्प एक यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला है सेवेंटी नाइन, बुंदेली किस उप भाषा समूह की बोली होगी? तो ये हो जाएगी पश्चिमी हिंदी की, यहाँ पर विकल्प दो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एटी, इसमें पूछा गया है पश्चिमी हिंदी का उद्भव अपभ्रंश के किस रूप से हुआ है? तो ये हो जाएगा शौरसैनी से, सही विकल्प यहाँ पर दो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है श्रद्धा और प्रेम का योग ना, श्रद्धा और प्रेम के योग का नाम भक्ति है, ये कथन किसका हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। याद रखिएगा क्या कथन है, श्रद्धा और प्रेम के योग का नाम भक्ति है, कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। ये इनके निबंध संग्रह से लिया गया है कथन। अगला है एटी टू, रीतिमुक्त काव्यधारा की विशेषता नहीं है, तो ये होगी यह रीतिक्रम प्रधान काव्य है, ये गलत कथन हो जाएगा, ये इनकी विशेषता नहीं होगी। जो बाकी विशेषताएं हैं उन्हें देख लेते हैं। यह भाव प्रधान काव्य है, सही हो जाएगा। ये रूढ़ियों से मुक्त काव्य है, तो ये भी सही हो जाएगा। ये आंतरिक अनुभूतियों का काव्य है, तो ये भी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एटी थ्री, हिंदी में कठिन काव्य का प्रयोग किस कवि को कहा गया है? तो ये कहा गया है केशवदास को, विकल्प चार सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एटी फोर, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग बास समानी। तो जो ये पंक्ति है किसकी है? तो ये पंक्ति हो जाएगी रैदास की। तो यहाँ से आपके लिए दूसरा प्रश्न छोड़ देता हूँ, आपको बताना है रैदास किस संप्रदाय के या किस प्रभु के भगत थे। अगला क्वेश्चन है एटी फाइव, रामचरितमानस की भाषा क्या है? तो जो रामचरितमानस की भाषा हो जाएगी ये हो जाएगी अवधी। और ये किसकी रचना थी? ये थी महात्मा तुलसीदास की रचना। यहाँ पर आपके लिए एक और प्रश्न छोड़ देता हूँ कि जो पद्मावत महाकाव्य था किसका था ये पद्मावत महाकाव्य और इसकी भाषा क्या थी? चलो बता देता हूँ, इसकी भाषा तो हो जाएगी अवधी, पर इसके रचनाकार का नाम आपको बताना है कि क्या है इसके रचनाकार का नाम।
अगला क्वेश्चन है 86 चंद्रवदन शब्द में समास है तो ये हो जाएगा कर्मधारय, तीन विकल्प सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 87 राजपुत्र शब्द में समास है तो जो राजपुत्र शब्द है इसमें समास हो जाएगा तत्पुरुष समास।
तो गाइस यहाँ पर आप हमारी टीम द्वारा लॉन्च की गई पीडीएफ को भी ले सकते हो। ये जितनी भी पीडीएफ हैं ये सभी उत्कृष्ट श्रेणी की है। इनमें सिर्फ उन्हीं प्रश्नों को शामिल किया गया है जो पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं। इस नज़रिए से ये आपकी आगामी परीक्षा के लिए बहुत ही लाभदायक होने वाली हैं। यहाँ पर आपको दो पीडीएफ दी जाएंगी। इनमें जो पहली होगी उसमें आपको दस मॉक टेस्ट दिए जाएंगे, ये सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और जो दूसरी होगी इसमें आपको एक हज़ार प्लस वन लाइनर प्रश्न मिलेंगे।
अगला क्वेश्चन है 88, इसमें पूछा गया है हिंदी हमारी सजीव भाषा है, इसी कारण इसने अरबी फारसी आदि के संपर्क में आकर इनके तो शब्द ग्रहण किए ही हैं, अब अंग्रेजी के शब्द ग्रहण करती जा रही है। इसे दोष नहीं गुण ही समझना चाहिए, क्योंकि अपनी इस ग्रहण शक्ति से हिंदी अपनी वृद्धि कर रही है, यह ह्रास नहीं है। उपयुक्त अवतरण का उपयुक्त शीर्षक क्या होगा? तो इसका जो उपयुक्त शीर्षक होगा तो ये होगा हिंदी जीवंत भाषा है। तो यहाँ से दोस्तों आपको ध्यानपूर्वक देखना है कि कितने ही प्रश्न आपके बन सकते हैं। तो यहाँ से कई बार ये पूछा जा सकता है कि हिंदी ने किस किस भाषाओं से शब्द ग्रहण किए हैं, तो इसमें आएंगे आपके अरबी, फारसी और बहुत सी भाषाएं हैं जैसे पुर्तगाली इत्यादि। इसी प्रकार ये निरंतर अंग्रेजी से अपने शब्द ग्रहण कर रही है। ये इसके दोष हैं या गुण? तो दोस्तों ये इसके गुण हैं, दोष नहीं, इसलिए आपको ये याद रखना है। प्रत्येक प्रश्न को आपने अच्छी तरह से समझना है, तभी जाकर आपको इसका फ़ायदा मिलेगा। अगला क्वेश्चन है 89, इसमें पूछा गया है समाज में हरिजनों की समस्याओं का चित्रण प्रेमचंद जी ने किस उपन्यास में किया है? तो ये किया है कर्मभूमि नामक उपन्यास में। बाकी निर्मला, गबन और प्रतिज्ञा ये भी इनके ही उपन्यास है, इनको भी आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन है 90, इसमें पूछा गया है सिद्ध कवि सरहप्पा और किस नाम से जाने जाते थे? तो ये जाने जाते हैं सरोजवज्र और राहुल भद्र इत्यादि नाम से भी। अगला क्वेश्चन है 91, विशिष्टाद्वैतवाद सिद्धांत के प्रवर्तक आचार्य कौन थे? तो ये थे रामानुजाचार्य। जो रामानुजाचार्य है ये इन्होंने विशिष्टाद्वैत सिद्धांत का प्रवर्तन किया है, तो इसे याद रखिएगा। इसके पश्चात कई बार ये भी पूछा जाता है कि जो बल्लभाचार्य थे इनके द्वारा कौन सा संप्रदाय चलाया गया था? ये चलाया गया था शुद्धाद्वैतवाद। और जो शंकराचार्य थे इनके द्वारा चलाया गया था अद्वैतवाद। इसी, इसको भी आपने याद रखना है, यह भी कई बार परीक्षा में पूछा जाता है। जो कुंभन दास थे ये अष्टछाप के प्रमुख कवियों में से एक माने जाते हैं। कई बार ये प्रश्न भी बनता है कि जो अष्टछाप की स्थापना किसने की थी, तो ये की गई थी बल्लभाचार्य के पुत्र विट्ठलनाथ के द्वारा।
आपको एक प्रश्न और छोड़ देता हूँ, आपको बताना है कि जो विट्ठलनाथ है इनके सुपुत्र का क्या नाम था। ये भी प्रसिद्ध कवियों में से एक माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है 92, इसमें पूछा गया है विदेशी शब्दों में से कौन सा शब्द अरबी भाषा का नहीं है। तो यहाँ पर कुछ विदेशी शब्द दिए गए हैं, इनमें से एक शब्द ऐसा है जो अरबी भाषा से नहीं लिया गया है, तो उसके बारे में आपको बताना है कि कौन सा वो शब्द है। तो वो हो जाएगा आपका विकल्प ए बेगम। बाकी दफ्तर, अखबार और औरत ये तीनों ही अरबी भाषाओं के शब्द हैं। इनको भी आपने अच्छी तरह से याद कर लेना है क्योंकि आपकी ये परीक्षाओं में पूछे जाते हैं कि कौन से शब्द विदेशी हैं, कौन से देशज हैं, कौन से तत्सम है, कौन से तद्भव है। ये शब्द आपको याद करना है, यहाँ से आपको प्रश्न बनता है। अगला क्वेश्चन है विदेशी भाषाओं से आए शब्दों में से कौन सा शब्द फारसी का नहीं है। तो जो दिए गए विकल्पों में से फारसी का शब्द नहीं होगा तो वो होगा विकल्प तीन सिफारिश। बाकी गुलाब, सलाम और खुदा, कौन कौन से? गुलाब, सलाम और खुदा, ये तीनों ही फारसी भाषा के शब्द हैं। अगला क्वेश्चन है 94, इसमें पूछा गया है लोकायतन के रचनाकार कौन थे। तो प्रसिद्ध रचना है लोकायतन, इसके रचनाकार थे सुमित्रा नंदन पंत। जो पंत जी हैं इनके द्वारा लोकायतन नामक महाकाव्य की रचना की गई है। कई बार ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि लोकायतन का महानायक कौन था, तो ये महात्मा गांधी जी पर आधारित महाकाव्य है। यहाँ से आपको एक और प्रश्न बता देता हूँ कि जो जयशंकर प्रसाद, सुमित्रा नंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और जो महावीर महा, महादेवी वर्मा, ये चार थे आपके छायावाद के आधार स्तंभ। चार आधार स्तंभ के तौर पर ये चार जाने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है पचानवे, इसमें पूछा गया है श्रृंखला की कड़ियाँ की लेखिका कौन है। तो ये रचना हो जाएगी महादेवी वर्मा की। कौन सी रचना है इनकी? श्रृंखला की कड़ियाँ। अगला क्वेश्चन है 96, इसमें पूछा गया है निषिद्ध का विलोम क्या होगा। तो निषिद्ध का विलोम हो जाएगा विहित, विकल्प ए सही हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है 97, ईश्वरदास किस काव्यधारा के कवि हैं। तो जो ईश्वरदास थे तो ये थे आपके राम भक्ति काव्यधारा के कवि। कई कई बार परीक्षा में आपने देखा होगा कि प्रेमाश प्रेमाश्रयी शाखा के अर्थात सूफी काव्यधारा के अंतर्गत इनकी रचनाएं भी आती हैं, पर इनको राम भक्ति काव्य के अंतर्गत ही माना जाता है। आगे है 98, उत्कर्ष का विशेषण क्या होगा। तो जो उत्कर्ष का विशेषण हो जाएगा तो ये हो जाएगा उत्कृष्ट, विकल्प दो यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला है 99, नर जमा इंद्र नरेंद्र में संधि है, तो ये हो जाएगी गुण संधि, विकल्प बी यहाँ पर सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है नाइन हंड्रेड, इसमें पूछा गया है जो सिद्ध या पूरा किया जा सके उसके लिए एक शब्द बताइए, अर्थात जिसको हम पूरा कर सकते हैं उसके लिए क्या शब्द बनता है जो उपयुक्त होगा विकल्पों के अनुसार, तो वो हो जाएगा साध्य। साध्य उसे कहा जाता है जो सिद्ध या पूरा किया जा सके। अगला है 101। तो यहाँ से दोस्तों मुझे एक प्रश्न याद आ रहा है कि जो साध्य से एक कविता है असाध्य वीणा, तो आपने बताना है कि ये किसकी कविता है। तो दोस्तों जितने भी प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूँ इन सभी के उत्तर आपको देने हैं, क्योंकि इसी से पता चलेगा कि आप अपनी पढ़ाई को कितने अच्छी तरह से कर रहे हो। ये आपके लिए ही लाभदायक होते हैं जो मैं प्रश्न पूछता हूँ। अगला क्वेश्चन है 101, आठ मास बीते जजमान अब तो करो दक्षिणादान, उक्त पंक्तियाँ किस संपादक के किस पत्र में लिखी जाती थीं? तो सबसे पहले तो याद रखना है आपको कि ये पंक्तियाँ किस संपादक की है, तो ये है प्रताप नारायण मिश्र की। और किस पत्र में लिखी जाती थी? ब्राह्मण में लिखी जाती थी। ये पंक्तियाँ उस समय लिखी जाती थी जब अधिकतर जो ब्राह्मण पत्र के पाठक होते थे पत्रिका तो, तो ले लेते थे पर उसका पे नहीं कर पाते थे बिल को, इसलिए उनको समझाने के लिए ये प्रताप नारायण मिश्र ने लिखा था कि कृपया अब अपना मास का जो आपका बिल है उसको चुका दीजिए, अपनी दक्षिणा दीजिए। अगला क्वेश्चन है 102, इसमें पूछा गया है दो जो दोहराया ना जा सके उसके लिए शब्द कौन सा होगा? तो जो दोहराया ना जा सके उसके लिए शब्द हो जाएगा अनावर्त, तो विकल्प ए सही हो जाएगा अनावर्त। अगला है 103, कवितावली में तुलसीदास ने किस रूप में कथा का वर्णन किया है? तो ये किया गया है मुक्तकों के रूप में। याद रखिएगा जो कवितावली रचना है ये मुक्तक है और तुलसीदास जी के द्वारा इसकी रचना की गई है। कई बार ये प्रश्न भी बनता है कि जो रामचरितमानस है ये किस प्रकार की रचना है, तो ये प्रबंध काव्य या महाकाव्य के तौर पर जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है 104, भेजे मन भावन के उद्धव के आवन की सुधि ब्रज गावनी में पावन जवे लगी, इस पंक्ति के रचनाकार कौन होंगे? तो ये होंगे जगन्नाथ दास रत्नाकर। तो ये ली गई है भ्रमर गीत से पंक्ति, अच्छी पंक्ति है दोस्तों, याद रखिएगा इसे भी। अगला क्वेश्चन है 105, कवि कुल कल्पतरु किस कवि की रचना है? तो ये हो जाएगी चिंतामणि की रचना। कई बार ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि जो कवि कुल कल्पतरु रचना है किस प्रकार की रचना है, तो ये हो जाएगी सर्वांग निरूपक रचना। सर्वांग निरूपक से मेरा तात्पर्य है इसमें आपको अलंकार, रस इत्यादि सभी चीज़ें मिल जाएंगी, इसलिए इन्हें सर्वांग निरूपक कहा जाता है। अगला है 106, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला रचित अप्सरा क्या है? तो यह एक उपन्यास है। क्या है? उपन्यास। कौन सी रचना? अप्सरा। और ये रचना किसकी है? निराला जी की। अगला क्वेश्चन हो जाएगा यहाँ पर 107, इसमें पूछा गया है प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित में से एक गलत है। तो यहाँ पर जो गलत विकल्प हो जाएगा वो हो जाएगा विकल्प दो, कर्मभूमि का प्रकाशन 1920 में नहीं, उन्नीस सौ
1933 में होता है, 35 नहीं 33 में होता है, इसलिए विकल्प दो गलत हो जाएगा। बाकी विकल्प एक रंगभूमि 1925 सही है, निर्मला 1927 सही है और प्रेमाश्रम 1922 सही होगा। अगला क्वेश्चन है, रामकुमार वर्माकृत बादल की मृत्यु किस विधा की रचना है? तो ये हो जाएगी एकांकी, विकल्प चार सही हो जाएगा। इसके पश्चात आपको याद रखना है कि जो बादल की मृत्यु है किसकी रचना है? रामकुमार वर्मा की। अगला क्वेश्चन है, ठेले पर हिमालय के लेखक कौन है? तो जो रचना है ठेले पर हिमालय, ये धर्मवीर भारती की रचना हो जाएगी। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग नहीं है? तो जो जीव है ये पुल्लिंग नहीं होगा, बाकी आयोजन, खटमल, अकाल, ये तीनों ही शब्द पुल्लिंग हो जाएंगे सिवाय जीव के। अगला है 111, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कहाँ हुई थी? तो ये हुई थी कलकत्ता में, विकल्प चार यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नामदेव का जन्म कहाँ हुआ था? तो जो नामदेव का जन्म माना जाता है ये महाराष्ट्र में माना जाता है। अगला क्वेश्चन है 113, मैथिल कोकिल को जाना जाता है। तो बताना है कि मैथिल कोकिल किस कवि का अन्य नाम है? तो ये विद्यापति का अन्य नाम है। अगला क्वेश्चन है 114, प्रत्येक देश का साहित्य वहाँ की जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है। तो ये कथन किसका है? तो ये हो जाएगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन। अगला है 115, निम्नलिखित में से भवानी प्रसाद मिश्र की रचनाएं कौन सी हैं? तो यहाँ पर जो विकल्प डी हो जाएगा सही हो जाएगा। गीत फरोश, कमल के फूल, सतपुड़ा के जंगल, ये तीनों ही रचनाएं भवानी प्रसाद मिश्र की हैं। अगला क्वेश्चन है, कर्म का भोग, भोग का कर्म, यही जड़ का चेतन आनंद, पंक्तियां किस काव्यकृति से उद्धृत है? तो ये हो जाएंगी कामायनी से। कामायनी जयशंकर प्रसाद का प्रसिद्ध महाकाव्य है। अगला प्रश्न है आपके लिए, आपने बताना है कि जो कामायनी है इसमें कितने सर्गों का जिक्र किया गया है। अगला क्वेश्चन है 117, राम तुम मानव हो ईश्वर नहीं हो क्या, किसकी पंक्ति है? तो ये पंक्ति हो जाएगी साकेत की। साकेत में मैथिली शरण गुप्त ने ये पंक्तियां कही हैं। कई बार ये प्रश्न भी बनता है कि साकेत महाकाव्य का प्रकाशन कब किया गया था? तो 1931 में किया गया था। अगला क्वेश्चन है 118, रांगेय राघव के उपन्यास कब तक पुकारूं के केंद्र में क्या है? तो इसमें है जरायाम पेशा नटों की जिंदगी के बारे में बताया गया है कब तक पुकारूं उपन्यास में, जो कि रांगेय राघव का है। अगला क्वेश्चन है, रामधारी सिंह दिनकर की पहली रचना कौन सी है? तो ये हो जाएगी रेणुका, विकल्प दो सही हो जाएगा। बाकी प्रणभंग, रश्मिरथी और हुंकार, ये चारों ही रचनाएं दिनकर जी की हैं। अगला क्वेश्चन है 120, निम्नलिखित में से एक गजानंद माधव मुक्तिबोध ने नहीं लिखा है, तो क्या कौन सा होगा नहीं लिखा होगा जो उन्होंने? तो ये हो जाएगा विकल्प डी, साहित्यकार और उसका परिवेश।
बाकी नए साहित्य का सौंदर्य शास्त्र, एक साहित्यिक की डायरी, नई कविता का आत्मसंघर्ष, ये तीनों ही रचनाएं मुक्तिबोध जी की हैं। अगला है प्रयागराज संज्ञा की दृष्टि है, तो ये हो जाएगी व्यक्तिवाचक संज्ञा। प्रयागराज में व्यक्तिवाचक संज्ञा दी गई है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एक सुमेलित नहीं है, तो यहाँ पर जो विकल्प दो है, ट का उच्चारण दंत से नहीं होता है, तो सही विकल्प यहाँ पर दो हो जाएगा। त का, ट का उच्चारण मूर्धा से होता है, बाकी सभी विकल्प सही हो जाएंगे।
अगला क्वेश्चन है 124, तो यहाँ पर पूछा गया है निम्नलिखित में से एक सुमेलित नहीं होगा। तो यहाँ पर जो विकल्प ए है ये सुमेलित नहीं होगा, क्योंकि जो ब्राह्मण पत्र का प्रकाशन या संपादन शिवनारायण मिश्र के द्वारा नहीं किया गया है, ये किया गया है प्रताप नारायण मिश्र के द्वारा। बाकी सभी विकल्प सही हो जाएंगे। सरस्वती का किया है महावीर प्रसाद द्विवेदी के द्वारा, नवजीवन का किया गया है महात्मा गांधी के द्वारा, हिंदी प्रदीप का किया गया है बालकृष्ण भट्ट के द्वारा। आगे है सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन कब प्रारंभ किया गया था, तो ये किया गया था सन 1900 ईस्वी में। इसके पश्चात है उन्नीस सौ एक सौ छब्बीस, ग्यारह वर्ष का समय कहानी के लेखक कौन है, तो ये हो जाएगा विकल्प तीन रामचंद्र शुक्ल। तो दोस्तों इससे पहले एक प्रश्न आया था सुमेल मिलान करने वाला, उसमें ये प्रश्न पूछा था। अगर आपने कभी परीक्षा में ध्यानपूर्वक प्रश्न को पढ़ा होता तो आप इसको ठीक कर सकते, या कभी आने वाली परीक्षा में भी अगर आप प्रश्न पत्रों को ध्यानपूर्वक पढ़ते हो तो इस प्रकार से देखो प्रश्न आगे पीछे कर दिए जाते हैं, आपको इसका लाभ मिलता है। इसलिए परीक्षा में घबराएं ना, प्रश्न पत्र को ध्यान से पढ़ें। अगला क्वेश्चन है एक सौ सत्ताईस, जन्म के आधार पर निम्न में से सही क्रम होगा, तो ये हो जाएगा विकल्प दो, जयशंकर प्रसाद प्रसाद सबसे पहले, निराला उसके पश्चात, पंत उसके पश्चात और महादेवी वर्मा सबसे अंत में। जो जयशंकर प्रसाद का जन्म था तो ये था 1889, निराला का था उन अठारह सौ सतानवे, पंत का है अठारह सौ निन्यानवे और महादेवी वर्मा का है 1907 के आसपास। इसे याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है ये भी। अगला क्वेश्चन है, जगमोहन सिंह किस युग के रचनाकार हैं? तो जो ठाकुर जगमोहन सिंह हैं तो ये थे भारतेंदु युग के रचनाकार। अगला क्वेश्चन है एक सौ उनतीस, छायावाद का आरंभ माना जाता है, तो जो छायावाद का आरंभ माना जाता है तो ये 1918 ईस्वी में माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, भक्तमाल के रचनाकार कौन है? तो ये हो जाएंगे नावादास। अगला क्वेश्चन है 131, विदेशी शब्दों में से कौन सा शब्द पुर्तगाली भाषा का नहीं है? तो ये हो जाएगा साइकिल, ये पुर्तगाली भाषा का नहीं होगा। बाकी बिस्कुट, तौलिया और पादरी ये तीनों ही शब्द पुर्तगाली भाषा के हो जाएंगे।
अगला क्वेश्चन है, the modern vernacular literature of Hindustan इतिहास ग्रंथ में क्या स्पष्ट करने का प्रयास किया गया है? तो इसमें किया गया है कवियों और लेखकों का कालक्रमानुसार वर्गीकरण करते हुए उनकी प्रवृत्तियों का उल्लेख। विकल्प ए यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 133, उक्ति व्यक्ति प्रकरण एक अत्यंत महत्वपूर्ण व्याकरण ग्रंथ है। तो ये रचना, ये कथन किसने कहा है? तो ये कहा है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा। अगला क्वेश्चन है 134, शुद्धाद्वैत सिद्धांत के समर्थक आचार्य हैं। तो देखो दोस्तों, ये प्रश्न फिर से रिपीट हुआ, इससे पहले भी ये प्रश्न पूछा था मिलान करने वाले प्रश्न में। शुद्धाद्वैत सिद्धांत के समर्थक आचार्य थे बल्लभाचार्य। अगला क्वेश्चन है, अष्टछाप की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी 1565 में। और किसके द्वारा की गई थी? तो ये की गई थी विट्ठलनाथ के द्वारा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर निम्नलिखित गद्यांश पढ़कर 136 से लेकर 137 तक के उत्तर दें। गद्यांश इस प्रकार से है, देखने सुनने में आया है कि हिंदी जिनकी मातृभाषा है उनमें बहुत से ऐसे हैं जिन्हें हिंदीतर भाषियों के सामने हिंदी में बात करने में संकोच होता है। इससे माँ का अनादर होता है। संसद में, विधानमंडलों में, व्यापार में, साधारण मुलाकात में ऐसे लोग अंग्रेजी का प्रयोग करके शायद शिक्षित होने का प्रमाण देना चाहते हैं। यह हीन भावना है। हिंदी से प्रेम होने का प्रमाण दीजिए। आप अपनी अधिकारी से कह सकते हैं कि हिंदी में बातें सुनने में आपको लाभ है। इससे हिंदी ज्ञान बढ़ेगा, आपकी झिझक दूर होगी। आपको हिंदी प्रदेश में रहना है और कार्यालय से बाहर बाहर भी। इससे आपके संपर्क विस्तृत होंगे। कार्यालय में भी आप हमें और हमारे काम को समझेंगे तो कार्यकुशलता बढ़ेगी। उपयुक्त गद्यांश के आधार पर बताएं कि हिंदी का प्रयोग का लाभ कहाँ पर है। तो ये हो जाएगा विकल्प तीन, सभी क्षेत्रों में, घरेलू जीवन में, शिक्षण कार्य में और कार्यालय में। अगला है, उपयुक्त गद्यांश के अनुसार हीन भावना क्या है? तो ये हो जाएगा हिंदी जानकर भी शिक्षित होने का प्रमाण देने के लिए अंग्रेजी का बोलचाल में प्रयोग लाना। आगे है 138, निम्नलिखित में से सही का प्रयोग करें। तो यहाँ पर जो विकल्प एक है इसके अंतर्गत होगा ख और ग, ये दोनों ही सही होंगे। ख में है 10 मन तेल खर्च हो गया, तो ये सही हो जाएगा। ग में है धान कट गया, तो ये सही हो जाएंगे। अगला है काठ का उल्लू का अर्थ होता है बिल्कुल मूर्ख होना, विकल्प ए यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे है वह पाभर आटा लाया, इस वाक्य में पाभर है तो ये हो जाएगा परिमाणवाचक विशेषण।
आगे है य र ल ब को कहते हैं, तो ये जो य र ल ब है इन्हें अंतस्थ व्यंजन कहा जाता है। विकल्प ए यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 142, कौन सी दो ध्वनियों का, कौन सी दो ध्वनियों को अयोगवाहक कहते हैं? तो जो अनुस्वार और विसर्ग है इन दोनों को ही अयोगवाहक कहते हैं, याद रखिएगा इसको भी। आगे है 143, सप्तऋषि में कौन सी संधि होगी? तो ये हो जाएगी विकल्प दो गुण संधि। अगला क्वेश्चन है 144, सदा जमा एव सदैव में कौन सी संधि होगी? तो ये हो जाएगी विकल्प चार वृद्धि संधि। अगला क्वेश्चन है 145, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? तो ये होगा प्रतिवेदन, बाकी स्त्रीलिंग होंगे। अगला है 146, इनमें से कौन सी रचना जयशंकर प्रसाद की नहीं है? तो ये हो जाएगी अनामिका। जो अनामिका है ये निराला जी की कृति है, प्रसाद जी की नहीं। बाकी कामायनी, चंद्रगुप्त और आंसू ये जयशंकर प्रसाद की रचनाएं होंगी। अगला क्वेश्चन है तुलसीदास खंडकाव्य के रचनाकार कौन है? तो ये होंगे निराला जी। अगला क्वेश्चन हो जाएगा यहाँ पर, इनमें से कौन छायावादी काव्य की विशेषता नहीं होगी? तो यहाँ पर वैसे तो एक तरीके से देखा जाए सभी ही छायावाद की विशेषताएं हैं, परंतु हमें अच्छी तरह से देखना है, परीक्षा की दृष्टि से देखना है, तो यहाँ पर जो विकल्प दो हो जाएगा यथार्थवादिता, ये छायावादी काव्य की विशेषता नहीं हो जाएगी, बाकी सब होंगे। अगला है संशय की एक रात के रचनाकार कौन है? तो ये हो जाएगा विकल्प चार नरेश मेहता। अगला और अंतिम प्रश्न है आधे अधूरे नाटक के लेखक हैं, तो ये हो जाएंगे विकल्प दो मोहन राकेश। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने इस प्रश्न पत्र में 100 प्रश्न डिस्कस किए हैं। कहने को तो केवल 100 प्रश्न डिस्कस किए हैं, पर जो हमने आपके समक्ष तथ्य रखे थे उसके हिसाब से ये 150 से कम प्रश्न नहीं होंगे। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर अपनी वीडियो को समाप्त कर लेते हैं। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहे, इसका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों जैसा कि आपको पता चल ही गया होगा कि अब आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही कम समय बच गया है, अर्थात जो आपकी LT TET की परीक्षा है इसके लिए बहुत ही कम समय बचा हुआ है। इसी समय को ध्यान में रखकर आपके समक्ष लाया हूँ पिछले 10 वर्षों के हल प्रश्न पत्र। अगर आप किसी परीक्षा की तैयारी करते हो तो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के महत्व के बारे में पता ही होगा, क्योंकि अगर जब तक आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को नहीं देखते हो आपको एक आधार नहीं मिलता है कि आपको किस प्रकार की तैयारी करनी है। अब देखिए, अगर आप LT TET के सिलेबस को सर्च करोगे तो आपको पूरा सिलेबस नहीं मिलेगा। तो अगर जब सिलेबस आपको पता नहीं होगा तो आप तैयारी कैसे करेंगे।
इसकी तैयारी करने के लिए एक ही माध्यम होता है कि आप प्रश्न पत्रों को देखिए किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा रहे हैं और उसी की तैयारी करते रहिए। अगर आपको लेवल पता चल जाएगा, आप तैयारी अच्छे से कर पाएंगे। तो आपकी सुविधा के लिए मैं आपके समक्ष इन प्रश्न पत्रों को लाया हूँ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आपको इस नंबर पर संपर्क करना है 8219312129। यहाँ पर आप व्हाट्सएप करिए, आपकी कोई भी क्वेरी होगी आपको उसका उत्तर दे दिया जाएगा। ठीक है, चाहे LT TET की परीक्षा हो, LT commission की परीक्षा हो, पीजीटी हिंदी की परीक्षा हो, कोई भी परीक्षा हो, यहाँ पर ये आपके लिए महत्वपूर्ण होने ही वाले हैं। ये जितने प्रश्न पत्र हैं ये LT TET के हैं, LT commission के हैं, पीजीटी हिंदी के हैं। इन तीनों के कॉम्बिनेशन यहाँ पर आपके समक्ष लाया हूँ, इसलिए आपके लिए ये बेहद ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो मेरा आपसे आग्रह है, आप एक बार इन्हें देखिए और अपनी तैयारी को सुदृढ़ कीजिए।